हमारे पास एक कोई महिला हमारे पास आई और उन्होंने हमें कहा कि स्वामी जी मुझे बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, मुझे रात्रि में पूरा शमशान अपने साथ महसूस होता है और ऐसा लगता है कि मैं शमशान के बीच में बैठी हूँ। हमने उनसे पूछा कि आप कभी शमशान गए अभी समय पहले?
हम्म।
तो उन्होंने कहा नहीं, मैं तो कभी शमशान नहीं गई हूँ, मैं तो बस उज्जैन गई थी।
अच्छा।
कि वहाँ उज्जैन आपने क्या किया था कि बस दर्शन किए और भस्म आरती देखी और और तो कुछ ऐसा नहीं विशेष रहा। तो फिर उनको थोड़ा ध्यान आया तो उन्होंने कहा कि वहाँ एक संत थे, उनके साथ थोड़ा मेरा विवाद हो गया था और मैं वहाँ पर भस्म आरती देखने के बाद बाहर आई और वहाँ पर एक पेड़ के नीचे कोई आसन था किसी का वैसे लगा हुआ, वहाँ बैठ के उन्होंने अपने वहाँ पर फोटोएं खिंचवाई और तभी वहाँ पर एक कोई अघोरी बाबा आए और उन्होंने उन्हें बहुत डांटा और वहाँ से दौड़ा दिया।
उस जगह से।
हाँ, उस जगह से। और कि उस दिन के बाद से ये मेरे साथ ऐसा होना शुरू हो गया। तो इस बात को लेकर हमने भी उन्हें डांट लगाई कि वो वहाँ पर जो संत थे जो वो आज भी वहाँ पर है, जिन्हें बम बम नाथ कहा जाता है। तो वो स्वयं अपने शरीर के ऊपर भस्म रमा कर ज्योतिर्लिंग में अंदर जाते हैं और भगवान शिव को वो भी अर्पित करते हैं।
अच्छा।
तो वह उनकी उनकी गद्दी थी जिस पर जाकर वो बैठ गए और उन्होंने वहाँ पर अपना फोटोशूट करवाया और उन्होंने उनको काफ़ी उनको डांट लगाई।
ओ।
तो हमने कहा कि आपने एक मर्यादा का उल्लंघन किया है, आप किसी भी संत के आसन पर वैसे नहीं आप बैठ सकते हैं, आप दोबारा उज्जैन जाओ और उनसे महाराज जी से मिलो, उनसे क्षमा याचना करो, वही आपको इसके बारे में कोई मार्ग देंगे।
हम्म।
उन्होंने वैसा किया, वो गए, उसके बाद वो ठीक हो गए, उन्हें जो वो भय था। तो इसलिए कहा जाता है कि बहुत से ऐसे कारण हैं कि स्त्री का कई जगहों पर वो किसी भेदभाव के कारण नहीं, लेकिन अलग-अलग एक शारीरिक मानसिक अवस्थाएं उनके कारण प्रतिबंध है।
क्योंकि मुझे लगता है कि जो स्त्रियां होती हैं, अगर हम अपनी बात करें तो हम बहुत इमोशनल होती हैं और कहीं ना कहीं हम किसी चीज़ को लेके देख के डर भी जाती हैं और इसी वजह से मुझे लगता है कि जब संस्कार किसी के घर में मृत्यु हो जाती है तो वो आदमी को करने का हक होता है, औरतें नहीं करती हैं। लेकिन ज़माना बदल गया, लेकिन उस अकॉर्डिंग है, लेकिन शास्त्र तो यही बोलता है कि औरतें उस विधि से दूर रहें। तो कोमल, आपके कहने का मतलब है कि स्त्री का जो हृदय है वो कोमल है, इस वजह से वो भस्म आरती में शामिल नहीं होती हैं।
हाँ, नहीं हो सकती है। और एक उनके लिए वो उसे देख सकती है, उसे देख सकती है, उसका देखने का और उसमें सम्मिलित होने का पुण्य बराबर है, उसमें कोई भेद नहीं है। आप उस क्षेत्र में जाकर मात्र वहाँ पर दर्शन कर लेंगे, वहाँ पर आरती देख लेंगे, वो आपके मन के भाव हैं कि जितने शुद्ध भाव से आप वहाँ पर उपस्थित रहेंगे तो उसका आपको पूरा का पूरा जो भी उसका पुण्य है वो आपको प्राप्त होगा।